तो दोस्तों सेकंड जो इसका है मुझे बहुत ज़रूरी चाहिए था, ये है इसकी काफ़ी पावरफुल एलईडी लाइट है। देखने में बहुत छोटी सी लगती है लेकिन इसकी लाइट बहुत ही ज़्यादा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट थी क्रिएटिव एडिशन में मुझे। और उसके बाद आपको यहाँ पे एक बैटरी मिलती है गोप्रो की। बैटरी तो हर कैमरे के साथ है, एक ही बैटरी इसमें मिलती है आपको और एक्स्ट्रा कोई भी बैटरी नहीं मिलती है। तो यहाँ पे मैं इसे बैटरी को भी साइड पे करता हूँ। साथ में है मीडिया मूड। मीडिया मूड का ये जो आप बॉक्स देख सकते हैं, इसमें इंटरनल इसका माइक है। माइक के साथ आपको यहाँ लाइट को अटैच करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ माइक भी आप अटैच कर सकते हैं, लाइट भी अटैच कर सकते हैं। देता हूँ तो ये मीडिया मूड है यहाँ पे। और सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है दोस्तों ये हमारा GoPro 11 Black। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये इसका मेन जो स्क्रीन है और ये फेस फ्रंट साइड पे और ये इसका लेंस है। तो लेंस आप एक्स्ट्रा भी एक और आता है ले सकते हैं, वो वैसे तो ज़रूरत पड़ती नहीं है। तो ये आप लेंस को मूव भी कर सकते हैं, बहुत सारे और फंक्शन है। तो इसका ट्यूटोरियल जो है इसके कैसे चलाना है वो अलग से वीडियो होगी। अभी हम सिर्फ आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि क्रिएटिव एडिशन में बंडल में आपको क्या-क्या मिलता है और क्या वाकई में ये बंडल सस्ता पड़ता है या फिर आपको महंगा पड़ता है। तो देखिए जल्दी से मैं इसका ये निकाल देता हूँ आगे। तो देख सकते हैं काफ़ी प्यारा लग रहा है ये, बहुत ही। देखिए यहाँ से भी हम इसे निकाल देते हैं। तो देख सकते हैं इसका टच भी कहते हैं बहुत ही प्यारा है। तो इसे हम ऑन अगर करते हैं तो यहाँ पे इसे बैटरी हमें डालनी पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पे ये ऐसे हल्का सा पुश करना है और ये देखिए ऐसे ओपन हो जाता है। और यहाँ ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे इसे बैटरी को इंस्टॉल करना है। तो शायद बैटरी थोड़ी सी चार्ज होगी, बैटरी डालनी है। और यहाँ पे मेमोरी कार्ड आएगा, मेमोरी कार्ड भी हम बाद में लगा के देखेंगे। तो इसे हमें ऐसे कर देना है बंद। और इसका ये साइड पर आप बटन देख रहे हैं, यहाँ हमें इसे दबा कर रखना है कुछ सेकंड के लिए। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे ये हमारा जो GoPro 11 Black camera, यहाँ देख सकते हैं आपके GoPro 11 जो हमारा कैमरा ऑन हो चुका है अभी। तो ये यहाँ पे इसका मोड बटन है, यहाँ से आप मोड चेंज कर सकते हैं। तो अभी ये देखिए कह रहा है अपडेट करने के लिए कह रहा है, तो इसे अभी अपडेट करना होगा। उसके लिए हमें इसका जो ऐप है वो मोबाइल पे इंस्टॉल करना होगा। उसके बाद हम इसे सबको अपडेट करेंगे। तो अभी इसे हम कर देते हैं स्विच ऑफ दोस्तों, क्योंकि अभी इस वीडियो में हमें सिर्फ जानना है कि इसमें क्या-क्या है।
तो देख सकते हैं लाइट ब्लिंक करती है और ये ऑफ हो गया है। और यही ऑन ऑफ का और मोड चेंज करने का सारा काम हम इस वोल्टा स्टैंड से भी कर सकते हैं। ये फर्स्ट जो था एसेसरी निकालने के बाद ये गत्ते का बॉक्स निकलता है, इसे हम साइड पे करते हैं। तो ये सेकंड फ्लोर है इसका दोस्तों। तो सेकंड फ्लोर पे क्या क्या है एसेसरी वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें सबसे पहले तो ये सी पोर्ट की दो वायर है। एक तो होगी मुझे लगता है कि इस कैमरा को बैटरी को चार्ज करने के लिए, और सेकंड होगी ये है वोल्टा का इस स्टैंड को चार्ज करने के लिए। तो ये यहाँ पे एक्स्ट्रा इसे बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे सी पोर्ट से आप इसे एक बार चार्ज करते हैं तो चार पाँच घंटे तक ये आराम से चल जाता है। तो इसे चलाएंगे तो एक्सपीरियंस भी होता जाएगा। तो जैसे जैसे पूरा इसका फिर रिव्यू मैं बाद में करूँगा कि ये कितने काम का है। वैसे तो देखा जाए तो जो लोगों की वीडियो से पता चलता है कि काफ़ी काम की चीज़ है ये, क्योंकि इसके साथ दोस्तों अगर आप एक्स्ट्रा सेल्फी स्टिक भी यहाँ पे देख सकते हैं, ये पॉइंट दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपना सेल्फी स्टिक इसे अटैच करते हैं तो काफ़ी लंबा आप इसे करके व्लॉगिंग कर सकते हैं। व्लॉगिंग के लिए हमें थोड़ा सा वाइड एंगल चाहिए रहता है बैकग्राउंड के लिए, तो इसके साथ आप सेल्फी स्टिक अटैच कर सकते हैं। तो ये दो वायर हो गई। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखें तो ये दो है, ये एसेसरी है इसे अटैच करने के लिए। एक अगर आप हेलमेट पे लगाना चाहते हैं तो उसके लिए है, और एक सेम है लेकिन ये देख सकते हैं यहाँ इसकी हाइट में थोड़ा सा फ़र्क है। ये थोड़ा यहाँ पे लंबा है, हाइट ज़्यादा है, इसकी थोड़ी हाइट कम है। तो इन दोनों को आप कहीं पे कैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सेम चीज़ है। ये देखिए रबड़ है, यहाँ से इसे आपको पुश करना है ऊपर की तरफ और इसे आपको फिर ऐसे दबाकर अटैच कर लेना है। उस अटैच करने के लिए इसका ये देखिए ये पॉइंट है यहाँ पे, तो इसके साथ आपको देखिए इसे ऊपर हटाना है और यहाँ से ऐसे आपको अटैच करना है और रबड़ को आपको फिर से यहाँ पे दबा के इसका लॉक कर देना है। तो ऐसे आप सेम इसके साथ भी ऐसे कर सकते हैं, दोनों में से जैसे आपको अच्छा लग रहा हो, जहाँ पे आपको अटैच करना हो आप कर सकते हैं। और सेकंड है इसका नॉइस कैंसलेशन के लिए ये फोम है मीडिया मूड का। दोस्तों ये देख सकते हैं, ये जो इसका इंटरनल माइक है इसके ऊपर आपको ये विंड लग जाती है, विंडशील्ड, यहाँ जो आपकी जो काफ़ी जो नॉइस रहती है उसे काफ़ी हेल्प करती है रोकने के में। तो विंडशील्ड के साथ साथ इसमें अभी एक देखिए दो, ये एक इसका और ये कवर है जहाँ पे बैटरी डलती है कैमरा में, यहाँ पे आप इसे उतार कर इसे भी लगा सकते हैं। इसमें फ़र्क क्या है वो बताता हूँ आपको। ये प्लेन हैंडल है, वाटरप्रूफ है, फुल वाटरप्रूफ है। अभी इसे आप 33 फीट तक पानी में कैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस ढक्कन को उतार कर अगर ये हम लगा देते हैं, इसमें फ़ायदा ये है कि यहाँ पे यो सी पोर्ट है, आप बाहर से ऐसे ही लगा सकते हैं। चार्ज करना हो, माइक लगाना हो या कुछ भी एक्स्ट्रा सी पोर्ट से लगाना है तो आप डायरेक्ट यहाँ से सी पोर्ट लगा सकते हैं। एक्स्ट्रा ये एक दिया हुआ है एसेसरी जिसमें हम अपने माइक लाइट को या किसी भी ऐसी चीज़ को जो इसमें ऐसे फंक्शन हो लाइट की तरह, इसमें हम अटैच कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप, ये ऐसे चीज़ है, मतलब ये एक एक्स्ट्रा दिया हुआ है। ये कहीं पे भी हमें इसे लगाना है जहाँ पे ये मूड हो तो हम इसे ऐसे अटैच कर सकते हैं। तो बहुत ही इजी है वैसे इसमें लगाना। तो ये हो गया दोस्तों। उसके बाद बस एक्स्ट्रा कुछ नहीं है, ये देख सकते हैं। बाकी ये बॉक्स हो गया है खाली। तो ये देख सकते हैं ये सारी एसेसरी है इसमें। इसके साथ साथ एक और एक्स्ट्रा दोस्तों मैंने दो बैटरी मंगवाई है, ये देख सकते हैं आप। ये चार्जिंग केस है और इसके साथ दो पीस बैटरी के हैं। तो इसे भी हम निकाल लेते हैं क्योंकि एक्स्ट्रा बैटरी बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो इसमें और क्या है, इसमें भी खाली और कुछ नहीं, बुकलेट है। ये कैसे इसे यूज़ करना है इसे रख देते हैं साइड पे। तो ये बहुत ही अच्छा देखते हैं कि ये देख सकते हैं कि ये चार्जिंग केस है और ये है दो बैटरी, सेम बैटरी है जो एक बैटरी हमने अपने गोप्रो के अंदर इसमें अटैच की है। गोप्रो के साथ इसके साथ एक ही बैटरी आती है और दो बैटरी जो अभी एक्स्ट्रा मेरे पास हो गई हैं, तो तीन बैटरी को चार्ज कर लूँगा और एक इस वोल्टा स्टैंड को अगर चार्ज कर लेते हैं तो मैं फुल डे जितना भी चाहूँ दोस्तों शूट कर सकता हूँ, मुझे बैटरी की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो ये देख सकते हैं कि यहाँ पे इस केस में आपको ये दोनों बैटरी को लगा लेना है, देख सकते हैं यहाँ पे, और उसके बाद आपको यहाँ सी पोर्ट से इसे करना है चार्ज। तो एक बार आप रात को कहीं पे भी रुकते हैं तो इसे चार्ज कर लीजिए, अपनी ये जो बैटरी इसमें कैमरे में उसे चार्ज कर लें और इसे चार्ज कर लें तो पावर का कोई भी इशू फुल डे आपको नहीं आने वाला है, इसकी गारंटी है। और फ्लैश लाइट ये एक्स्ट्रा इसमें बैटरी है, इसे आप एक्स्ट्रा चार्ज करके रखें, इसका कोई लेना देना नहीं है हमारी कैमरे की बैटरी से, उसकी पावर को रिज्यूम नहीं करेगी। ये इसकी अपनी एक बैटरी है, अपनी पावर है फ्लैश लाइट की। और वैसे भी इसकी ज़रूरत जो हमें रात को ही पड़ने वाली है। ये पूरा जो क्रिएटिव एडिशन GoPro 11 Black का ये पूरा सेट है, ये 499 डॉलर का पड़ा है मुझे, मतलब एक कम 500 डॉलर, 500 डॉलर है। और ये है 59 डॉलर का, मतलब 60 डॉलर लगा सकते हैं। 60 डॉलर में मुझे ये चार्जिंग केस और ये जो दो बैटरी मिली है। मुझे लगता है कि ये सारा जो इतना सामान है इंडिया में कम से कम सत्तर हज़ार से अप ही मिलने वाला है आपको। और ये सारा जो जितना सामान है ये मैं एक्चुअली मैंने अपने ब्रदर से यूएसए से मंगवाया है, तो वहाँ काफ़ी चीप रेट है, डॉलर में मिले हैं। वैसे तो सिर्फ जो हम GoPro 11 Black लेते हैं उसका रेट 499 समथिंग शायद सिर्फ कैमरा का है, और यहाँ मुझे सेम रेट पे पूरा ये सारा तामझाम जितना है क्रिएटिव एडिशन का ये सब मिल गया है, तो आप देख सकते हैं। तो अभी नेक्स्ट जो भी व्लॉग आएंगे उसमें आपको GoPro 11 की फुटेज मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपके पास किसी के पास GoPro 11 है, उसकी क्वालिटी, उसका प्राइस आपको कैसा लग रहा है, आपका एक्सपीरियंस कैसा है, वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस है इसके साथ अभी बिल्कुल नया है, आज ही मैंने इसे ओपन किया है और थोड़ा-थोड़ा अभी इसे शूट इससे कर, इससे जो कंटेंट है क्रिएट करने <clears throat> लगूंगा। तो अभी मैं तो इससे व्लॉगिंग शुरू करने लगा हूँ। आप लोग अगर इस्तेमाल कर चुके हैं तो आपका एक्सपीरियंस शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि जो और लोग भी अगर परचेज़ करने वाले हैं GoPro तो उन्हें हेल्प मिल सकेगी। So thanks, thanks for watching दोस्तों, मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।